Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, बरसात जाने वाली है और सितंबर महीने का लास्ट होने वाला है। इस टाइम पर हमें अपने पेड़ पौधों को फर्टिलाइज़र देना चाहिए, जिससे ये आगे फ्लावरिंग के लिए अच्छी तरीके से तैयार हो जाएं। Hibiscus के पौधे में अक्सर ये समस्या रहती है कि उसमें कलियां आती हैं और झड़ जाती हैं। कई बार उसमें कलियां ही नहीं आती हैं, आपका प्लांट हरा भरा होता है। तो इन्हीं सब चीज़ों के लिए हम आज आप सबको वो फर्टिलाइज़र बताने वाले हैं। उसको डालते ही आप देखेंगे छः सात दिनों में आपको असर दिखना शुरू हो जाएगा। उससे आपकी पत्तियां भी हरी भरी हो जाएंगी और कलियां बनना भी शुरू हो जाएंगी। साथ ही साथ मैं दूसरा फर्टिलाइज़र बताऊंगी जिससे आपकी कलियां गिरेंगी नहीं और ढेर सारे फूल आपके गुड़हल के प्लांट में खिलेंगे। चाहे वो आपका देसी गुड़हल हो या हाइब्रिड हो, दोनों तरीके के गुड़हल के पौधे पर आप उसको डाल सकते हैं। तो अभी मैं बताने वाली हूँ वही फर्टिलाइज़र। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे मेरा लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। आप लोगों को अपने गुड़हल के और भी प्लांट दिखाते हैं। देखिए, इन सब में मैंने वही फर्टिलाइज़र डाला हुआ है और सभी प्लांट में कलियां आई हुई हैं और प्लांट भी हेल्दी है हमारा। तो वो कौन सा फर्टिलाइज़र है और उसे कैसे डालना है प्लांट में, वो मैं आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले देखिए, ये प्लांट है, इसमें हम डालेंगे। इसमें कोई भी कली अभी नहीं आई हुई है और मैं उसके बाद आपको ये भी दिखाऊंगी कि फर्टिलाइज़र डालने के बाद कैसे उसमें कलियां आ जाती हैं। तो सबसे पहले आप इस प्लांट की गुड़ाई करिए मिट्टी की। मिट्टी की गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे मिट्टी हल्की हो जाती है और जब आप फर्टिलाइज़र डालेंगे तो उसका असर अच्छी तरीके से हो जाता है। तो सबसे पहले आप अपने प्लांटर में मिट्टी की गुड़ाई कर लीजिए और उसके बाद में आप फर्टिलाइज़र डालिए। ये दोस्तों डीएपी फर्टिलाइज़र है और इसकी मात्रा आप ज़्यादा और कम इस तरीके से डालेंगे। अगर आपका पौधा बड़ा है और प्लांटर भी बड़ा है तो आप इतना फर्टिलाइज़र डालिए, और अगर आपका प्लांटर छोटा है और पौधा भी छोटा है तो इसके पाँच सात दाने ही आप डालिए। ज़्यादा नहीं डालना है, वरना इससे आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। इसलिए अगर आपका पौधा बड़ा है और प्लांटर बड़ा है तो आप इतनी मात्रा डालिए। पौधे की गुड़ाई हमेशा शाम को करनी चाहिए और गुड़ाई करने के बाद उसे रात भर ऐसे ही छोड़ दीजिए और दूसरे दिन उसमें शाम को फर्टिलाइज़र डालिए और उसके बाद उसमें आप पानी डाल दीजिए। पानी भी आप उतना ही डालिए जितना कि नीचे तक पहुँचे, ज़्यादा पानी डालकर नीचे निकालना नहीं है, क्योंकि इससे आपका फर्टिलाइज़र बेकार जाएगा। पानी उतना ही डालिए कि प्लांटर में नीचे तक पहुँच जाए, इतना पानी डालना है। और इसी के साथ साथ मैं अब आपको दिखाऊंगी, दस दिनों के बाद आप देखिए कैसे इसमें कलियां बनना शुरू हो गई हैं। ये छोटी छोटी सी कलियां इसमें आई हुई हैं और हमारा प्लांट भी हरा भरा है। तो दोस्तों, इस फर्टिलाइज़र का बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट होता है। अब मैं आपको दूसरा फर्टिलाइज़र भी बताऊंगी जो आप डाल सकते हैं, क्योंकि ये एक केमिकल फर्टिलाइज़र है और बहुत से लोग केमिकल फर्टिलाइज़र डालना नहीं चाहते हैं अपने प्लांट्स में। तो मैं आपको ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बताऊंगी जिसके डालने से आपके प्लांट में कलियां भी आएंगी और कलियां भी खिलेंगी। तो दोस्तों, वो दूसरा फर्टिलाइज़र है हमारा प्याज के छिलके। आप पहले प्याज के छिलकों को सुखा लीजिए और जब आप वो प्याज के छिलके सूख जाएं तो आप अपने प्लांट में गुड़ाई करिए और गुड़ाई करने के बाद आप मिट्टी को निकाल दीजिए। मिट्टी जब आप थोड़ी-थोड़ी निकाल लेंगे और उसके बाद आप उनको छिलकों को रख दीजिए बीच में और ऊपर से फिर से मिट्टी डाल दीजिए। इस तरीके से जब आप करेंगे और पानी डालेंगे तो उसका पूरा असर आपके प्लांट में होगा और कलियां भी बनेंगी और फ्लावर भी आएंगे। हम अपने hibiscus के सभी प्लांट्स में यही दोनों फर्टिलाइज़र डालते हैं और हमारे सारे प्लांट बहुत ही हेल्दी हैं। देखिए इस प्लांट में भी कैसे कलियां आई हुई हैं और हमारा प्लांट भी काफ़ी हेल्दी है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को LIKE कीजिए, SHARE कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।